दोस्तों, किसी मनुष्य या विश्वासी के जीवन में परीक्षाएँ क्यों आती हैं? शायद आप भी इस समय किसी परीक्षा या कठिन समय का सामना कर रहे होंगे, पर क्या यह आपके लिए भलाई और आपकी उन्नति का कारण है? दोस्तों, हमारा यह संदेश इसी बात पर आधारित है जो आपको इन कठिन समय में सहायता और दिशा निर्देश प्रदान कर सकता है। जानने के लिए मित्रों, इस लिंक को दबाकर मेरे साथ इस अध्ययन में शामिल हो जाइए। प्रिय मित्रों, आप सभी को प्रेम भरा नमस्कार। दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आप तंदुरुस्त और स्वस्थ हैं तथा परमेश्वर के वचन के द्वारा विश्वास की ऊंचाइयों पर जीवन व्यतीत कर रहे हैं। विश्वास मसीही जीवन का आधार है और हमारे आचरण का प्रगटीकरण। दोस्तों, आप इस समय Satya Vachan बाइबल अध्ययन में शामिल हैं और मैं आप सभी नए एवं पुराने दर्शकों का इस प्रसारण में हृदय की गहराई से स्वागत करता हूँ। मित्रों, जैसा कि आपको मैंने पिछले प्रसारण में वादा किया था कि अगले अंक में हम एक नई पुस्तक का अध्ययन आरंभ करेंगे, तो दोस्तों आज से हम नए नियम की 20वीं और बाइबल की 59वीं पुस्तक का अध्ययन आरंभ करने जा रहे हैं, जिसका नाम है याकूब की पत्री। मित्रों, यह 5 अध्यायों वाली एक छोटी पत्री है जिसे सामान्य पत्री कहा जाता है, क्योंकि उसे किसी विशेष समुदाय या व्यक्ति को नहीं लिखा गया था। यह याकूब यीशु मसीह का भाई था और उसने उसे अपने उद्धारकर्ता के रूप में ग्रहण किया। दोस्तों, इस पत्री में हम अपने मसीही विश्वास के प्रगटीकरण का महत्व देखेंगे। हम अपने आप को विश्वासी कहते हैं, पर यदि हमारा जीवन, हमारे कार्य, हमारा आचरण, हमारा व्यवहार और हमारी बातें मसीही विश्वास को प्रकट ना करे तो सब कुछ व्यर्थ है। याकूब बहुत ही सरल शब्दों में अपने विश्वास के प्रमाण को प्रकट करने के बारे में अपनी पत्री में लिखता है। तो चलिए मित्रों, हम इस पत्री के अध्ययन को आरंभ करते हैं और सबसे पहले इसके परिचय को देखते हैं। आइए अपने अध्ययन को आरंभ करें।
मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन को याकूब के पत्र से आरंभ करें और आज हम देखेंगे उसकी प्रस्तावना।
याकूब की पत्री पारंपरिक रूप से सामान्य पत्रियों में पहली पत्री है। याकूब, पहला पतरस, दूसरा पतरस, पहला, दूसरा, तीसरा यूहन्ना और यहूदा की पत्रियों को सामान्य पत्रियाँ कहा जाता है। उन्हें सामान्य या कैथोलिक पत्रियाँ इसलिए कहा जाता है क्योंकि वे सब के लिए लिखी गई थी, एक मनुष्य या किसी एक कलीसिया को नहीं, वरन विश्वव्यापी कलीसिया को लिखी गई थी। याकूब की पत्री के लेखक को निश्चित करना एक बड़ी समस्या है। इसमें शक नहीं कि याकूब ने यह पत्री लिखी थी, परंतु प्रश्न यह है कि वह कौन सा याकूब था। याकूब नामक तीन पुरुष धर्मशास्त्र में स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं, यानी कि पाए जाते हैं। तो आइए हम तीनों याकूब को देखें कि वे कौन हैं। पहला, यूहन्ना का भाई जो जब्दी के पुत्रों में से एक है। इन दोनों को प्रभु यीशु ने गर्जन के पुत्र कहा था। मरकुस तीन उसके सत्रह में आप देख सकते हैं। राजा हेरोदेस ने उसका सिर कटवा दिया था और पतरस को भी बंदी बना लिया था। प्रेरितों के काम बारह उसके एक से दो पद में हम देखेंगे। हम दूसरी देखते हैं, हल्फई का पुत्र याकूब, जिसे छोटा याकूब कहा जाता था। उसका नाम शिष्यों की सूची में अब है, परंतु हम उसके बारे में बहुत कम जानते हैं। मैं इसे याकूब की पत्री का लेखक स्वीकार नहीं करता। तीसरा है प्रभु यीशु का भाई। वह यूसुफ और मरियम का पुत्र था। मत्ती तेरह उसके पचपन में हम पढ़ते हैं, क्या यह बढ़ई का बेटा नहीं है? और क्या इसकी माता का नाम मरियम और इसके भाइयों का नाम याकूब, यूसुफ, शमौन और यहूदा नहीं? पहले तो प्रभु यीशु के भाइयों ने उस पर विश्वास नहीं किया, परंतु वे भी विश्वास में आए। जब याकूब यरूशलेम की कलीसिया का प्रधान अगुआ बना, प्रेरितों के काम पंद्रह में याकूब यरूशलेम की महासभा का अध्यक्ष था। उसने पवित्र आत्मा की अगुवाई में उस सभा का निष्कर्ष प्रस्तुत करते हुए अपना निर्णायक मत दिया था। मेरे विचार में गलातियों की पत्री दो अध्याय उसके नौ पद में पौलुस इसी याकूब की चर्चा करता है। कहता है, तो याकूब और कैफा और यूहन्ना ने जो कलीसिया के खंभे समझे जाते थे, यही वह याकूब है जिसे हम इस पत्री का लेखक मानते हैं। यह पत्री लगभग सन 45 से 50 ईस्वी में लिखी गई थी। कुछ लोगों का मानना है कि पौलुस की शिक्षाओं का खंडन करने के लिए याकूब ने यह पत्र लिखा था, परंतु पौलुस का प्रथम पत्र सन बावन से छप्पन के मध्य के बीच लिखा गया था। अर्थात पौलुस ने जो भी पत्र लिखे वे याकूब के पत्री के बाद लिखे गए। याकूब की पत्री नए नियम की पहली पत्री है। मेरे मित्रों, यह तो स्पष्ट है कि याकूब पौलुस के समान कर्मों की अपेक्षा विश्वास पर बल देता है, परंतु निसंदेह उसका मुख्य विषय है विश्वास का प्रमाण क्या है। याकूब और पौलुस दोनों ही विश्वास और कर्म पर बहुत बल देते हैं। वे विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराए जाने के दो पक्ष हमारे सामने रखते हैं और ये दोनों पक्ष पौलुस की पत्रियों में स्पष्ट प्रकट हैं। पहला है विश्वास। हम कर्मों द्वारा धर्मी नहीं ठहराए जाते हैं। इफिसियों के पत्री दो उसके आठ और नौ पद में लिखा है, क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है और यह तुम्हारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर का दान है, और न कर्मों के कारण, ऐसा ना हो कि कोई घमंड करे। और उसने तीतुस को लिखा तीन अध्याय के पांच पद में, उसने हमारा उद्धार किया और यह धर्म के कामों के कारण नहीं जो हमने आप किए, पर अपनी दया के अनुसार नए जन्म के स्नान और पवित्र आत्मा के हमें नया बनाने के द्वारा हुआ। दूसरा है कर्म। हम कर्मों के आधार पर धर्मी नहीं ठहराए जाते हैं। तीतुस की पत्री तीन उसके आठ पद में पौलुस कहता है, यह बात सच है और मैं चाहता हूं कि तू इन बातों के विषय में दृढ़ता से बोले, इसलिए कि जिन्होंने परमेश्वर पर विश्वास किया है वे भले भले कामों में लगे रहने का ध्यान रखें। ये बातें भली और मनुष्य के लाभ की हैं। और इफिसियों के पत्र दो उसके दस में वह लिखता है, हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए जिन्हें परमेश्वर ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया। मित्रों, विश्वास उद्धार का मूल है। पौलुस इस पर सबसे अधिक बल देता है। कर्म उद्धार का फल है। याकूब भी इसी बात पर बल देता है, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि विश्वास उद्धार का कारण है और कर्म उद्धार का परिणाम है। कर्मों से पौलुस का अभिप्राय है व्यवस्था पालन। याकूब कहता है कि कर्म आवश्यक हैं, तो उसके कहने का अर्थ है कि विश्वास से उत्पन्न कर्म।
न कि व्यवस्था के काम। याकूब के पत्री अध्याय दो पद अठारह में लिखता है, वरन कोई कह सकता है, तुझे विश्वास है और मैं कर्म करता हूँ। तू अपना विश्वास मुझे कर्म बिना तो दिखा और मैं अपना विश्वास अपने कर्मों द्वारा तुझे दिखाऊँगा। परमेश्वर आपके मन को देखता है और वह जानता है कि आप विश्वास रखते हैं या नहीं। यह विश्वास द्वारा धर्मी ठहरना है। आपका पड़ोसी तो आपके मन को नहीं देखता है, वह तो केवल आपके कामों को देखता है जो आपके विश्वास के कारण उत्पन्न होते हैं। निम्नलिखित दो पदों को मैं इस पत्री के मुख्य पद कहता हूँ। याकूब एक उसके बाईस पद लिखा है, परंतु वचन पर चलने वाले बनो और केवल सुनने वाले ही नहीं जो अपने आप को धोखा देते हैं। और याकूब दो उसके बीस में लिखा है, पर हे निकम्मे मनुष्य, क्या तो यह भी नहीं जानता कि कर्म बिना विश्वास व्यर्थ है। याकूब की पत्री मसीही विश्वास के सदाचार से संबंधित है, न कि धर्म की शिक्षाओं से। वह निस्संदेह व्यवहारिक विश्वास पर बल देता, परंतु विश्वास से नहीं टलता है। अति स्पष्ट है कि याकूब एक अत्यधिक व्यवहारिक मनुष्य था। परंपराओं के अनुसार वह बूढ़े घुटने वाला ऊँट कहलाता है, क्योंकि उसने प्रार्थना में बहुत समय लगाया था। व्यवहारिक शैली के कारण इस पत्री को नीति वचनों के साथ रखा गया है, वरन पर्वतीय उपदेश के साथ भी। याकूब का विवाद है कि विश्वास द्वारा धर्मी ठहराया गया मनुष्य कर्मों से जाना जाता है। अध्याय एक और दो कर्मों की परखनली में उसे जाना होगा। अध्याय तीन वचन, अध्याय चार सांसारिकता और अध्याय पांच धनवानों को चेतावनी। आइए अब हम अध्याय एक से अपने अध्ययन को आरंभ करें, जिसका विषय है परमेश्वर परीक्षाओं द्वारा विश्वास को परखता है, परमेश्वर बुराई नहीं लाता है, परमेश्वर वचनों द्वारा विश्वास को परखता है, मनुष्य के वचनों से नहीं। याकूब की पत्री एक अत्यधिक व्यवहारिक पुस्तक है जो मसीही विश्वास के सदाचारी जीवन से संबंधित है, न कि धर्म के शिक्षाओं से। विश्वास का विषय संपूर्ण पत्री में प्रकट है। याकूब के पत्री में ध्यान का केंद्र विश्वास द्वारा उत्पन्न कर्म है। प्रथम तीन अध्यायों में वह सच्चे विश्वास के सत्यापन की चर्चा करता है और हमें बताता है कि परमेश्वर कैसे कैसे विश्वास को परखता है। आइए हम देखें, परमेश्वर परीक्षाओं द्वारा परखता है। याकूब के पत्र एक अध्याय के एक पद में लिखा है, परमेश्वर के और प्रभु यीशु मसीह के दास याकूब की ओर से उन बारह गोत्रों को जो तितर बितर होकर रहते हैं नमस्कार पहुंचे।
ध्यान दीजिए, कहता है परमेश्वर के और प्रभु यीशु मसीह के दास याकूब। यहाँ दास का अर्थ है बंधुआ दास। मैं आपके बारे में तो नहीं जानता, परंतु मुझे पूरा विश्वास है कि यदि मैं प्रभु यीशु का सौतेला भाई होता तो मैं अपने पत्र में कहीं ना कहीं इसका उल्लेख अवश्य करके आप पर प्रकट कर देता। यद्यपि मैं बड़ी दीनता और पावनता से ऐसा करता, परंतु प्रकट अवश्य करता। परंतु याकूब ऐसा कतई नहीं करता है। वह तो इसकी अपेक्षा अपने आप को परमेश्वर और प्रभु यीशु का बंधुआ दास कहता है। मेरे मित्रों, आरंभ में तो प्रभु यीशु के भाई उसे परमेश्वर का पुत्र नहीं मानते थे, क्योंकि वे उसके साथ साथ बड़े हुए थे, साथ साथ खेले थे। उन्होंने उसे बड़ा होते देखा था। उन्होंने यह तो देखा था कि वह कुछ अलग है, परंतु उसे जगत का उद्धार करता नहीं मानते थे। इस पृथ्वी पर वास करते समय हमारा प्रभु यीशु मानवता में सिद्ध था, या उसके भाइयों को भी विश्वास नहीं हुआ था। इसमें दो राय नहीं कि आपके परिवार के सदस्यों के जीवन में ही वचन पहुंचाना सबसे कठिन काम है। तथापि हमें उन्हीं को सुसमाचार सुनाना है। याकूब ने प्रभु यीशु को अपना दैहिक भाई ही नहीं, अपना मुक्तिदाता के रूप में भी पहचाना और फिर उनका बंधुआ दास बन गया। याकूब कहता है, वह मेरा प्रभु है। यीशु उसका मानवीय नाम था और याकूब उसे जानता था कि वह उसका भाई है, परंतु वह उसे मसीह भी जान गया था, जो संसार के पापों के लिए मर गया। उसका नाम मात्र ही यीशु नहीं था। वह यीशु कहलाता था क्योंकि वह अपने लोगों का पापों से उद्धार करेगा। इसलिए यहाँ पर वो कहता है, उन बारहों गोत्रों को जो तितर बितर होकर रहते हैं नमस्कार पहुँचे। स्पष्ट है कि याकूब इसराइल के विश्वासियों को संबोधित कर रहा है। वह उस युग के यहूदी विश्वासियों को लिख रहा था। आरंभ में तो लंबे समय तक कलीसिया केवल यहूदी विश्वासियों का समूह थी। अन्य जातियों से कुछ ही लोग विश्वास में आए थे, परंतु शीघ्र ही रोमी साम्राज्य का केंद्र, जो आज तुर्किस्तान कहलाता है, वहाँ महान जागृति आई। वहीं एशिया माइनर की सात कलीसियाएँ थी, परंतु याकूब इससे पूर्व लिख रहा है और स्पष्ट है कि वे यहूदी विश्वासी थे। कहता है, बारहों गोत्रों को जो तितर बितर होकर रहते हैं। आज दस खोए हुए गोत्रों की चर्चा की जाती है, परंतु वे खोए हुए नहीं हैं, एक भी नहीं। परमेश्वर ने उन्हें संपूर्ण संसार में बिखरा दिया था। यद्यपि अमेरिका और इंग्लैंड में अनेक यहूदी हैं, वे प्राचीन कालीन यहूदी नहीं हैं। वे संपूर्ण विश्व में प्रवासी हैं, प्रत्येक महाद्वीप में। रूस में यहूदियों की जनसंख्या बहुत बड़ी है। कुछ चीन में हैं तो कुछ जापान में हैं। वे तितर बितर होकर रह रहे हैं। याकूब ने उस युग के तितर बितर हुए यहूदियों में से प्रभु यीशु के विश्वासियों को यह पत्र लिखा था। कहता है, नमस्कार पहुँचे। इसका मूल यूनानी शब्दार्थ है आनंद। याकूब रूखे स्वभाव का मनुष्य नहीं था, यह उसके जीवन से छलकता था। अब याकूब विषम परिस्थितियों में आनंद करने की बात कहता है। याकूब की पत्र एक अध्याय के दो पद में लिखा है, हे मेरे भाइयों, जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पढ़ो तो इसको पूरे आनंद की बात समझो। ध्यान दीजिएगा, कहता है नाना प्रकार की परीक्षाओं, अर्थात तरह तरह की परीक्षाओं। दूसरे शब्दों में, परीक्षाओं में पढ़ने पर रोना आरंभ नहीं करो, जैसे कि कोई भयानक बात हो गई है। आपको आनंदित होना है और परीक्षाओं को हर्ष का कारण समझना है, क्योंकि परमेश्वर आपको परख कर देख रहा है। एक प्रश्न प्राय पूछा जाता है, क्या परीक्षाओं की गहराई में और तनाव में भी आप आनंद का अनुभव कर सकते हैं? स्पष्ट कहूँ तो इसका उत्तर है नहीं। याकूब के कहने का अर्थ यह नहीं है। यह कहना उचित नहीं कि आपके कष्टों में आप परमेश्वर की इच्छा में हैं, जबकि आप वास्तव में उसके साथ मेल में नहीं हैं। लोग कहते तो हैं कि उन्होंने परमेश्वर की इच्छा स्वीकार कर ली है, परंतु वे मुँह लटकाए कुड़कुड़ाते हुए घूमते रहते हैं। मेरे मित्रों, यदि आप आनंदित नहीं तो आप परमेश्वर की इच्छा के तालमेल में नहीं हैं। याकूब कहता है कि परमेश्वर हमें परेशान करने के लिए परीक्षाओं में पड़ने नहीं देता है। यह अंत नहीं है। हम याकूब के पत्र एक के तीन पद में आगे पढ़ते हैं। लिखा है, यह जानकर कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है। परमेश्वर के मन में एक उद्देश्य है। आप इस विषय पर निश्चिंत हो जाएँ। याकूब आपकी परीक्षाओं के संबंध में आपके मनोभाव की चर्चा कर रहा है। यहाँ व्याकरण का सामान्य भूतकाल संकेत देता है कि परीक्षाओं का परिणाम आनंद है।
इब्रानियों के पत्री बारह अध्याय में हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर विश्वासियों की ताड़ना करता है, जिसका वास्तविक अर्थ है बाल सुधार। यदि उद्देश्य भला ना हो तो परीक्षा अर्थहीन, कष्ट, मूर्खता और परखना तर्क रहित होगा। परमेश्वर कहता है कि उनके पीछे एक मुख्य कारण है और वह भला है। रोमियो के पत्र आठ उसके अट्ठाईस पद में पौलुस लिखता है, हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई ही को उत्पन्न करती हैं, अर्थात उन्हीं के लिए जो उसकी इच्छा के अनुसार बुलाए हुए हैं। जब हमारे ऊपर परीक्षाओं का दबाव तथा बैरी की आग जल रही हो और त्रासदी एवं कष्ट पड़ रहे हों, तब विश्वासी का स्वभाव यह हो कि परमेश्वर ने किसी उद्देश्य के निमित्त यह किया है और उसका लक्ष्य महान तथा विशाल है। हम जान सकते हैं कि परमेश्वर हमारे जीवन में कुछ कर रहा है। जी हाँ, इसका अर्थ यह नहीं कि हम परमेश्वर के उद्देश्य को समझ पाएं। यह विश्वास का परखा जाना है। हम देखकर नहीं, विश्वास रखकर चलते हैं। मध्य युग में किसी ने कहा था, परमेश्वर कुछ नहीं करता और कुछ हो तो रोकता भी नहीं है, परंतु हम स्वयं करते हैं यदि हम उसके समान ही घटनाओं को देख पाएं। अब प्रश्न यह है कि एक विश्वास के परखे जाने में कौन-कौन से उद्देश्यों की पूर्ति होती है। इस पत्री में याकूब कहता है कि विश्वास का परखा जाना सच्चे विश्वास का परिणाम है। मैं एक घरेलू उदाहरण देना चाहता हूं। कुछ समय पूर्व मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ कि यहाँ के एक बड़े कंपनी के अधिकारी की सेक्रेटरी को मसीही विश्वास में लाऊं। उसने अनेक अवसरों पर मुझे वहां के बाइबल अध्ययन में आमंत्रित किया। मैंने वहां देखा कि मशीन कैसे बनती हैं। पहले तो वे कागज पर उसका नक्शा बनाते हैं, तदुपरांत उसकी अंतिम रूपरेखा और नमूना तैयार किया जाता है। उस नमूने को परखा जाता है, तदुपरांत उत्पाद आरंभ किया जाता है। एक वर्ष बाद वह तैयार होकर निकलता है। अब उनके सामने एक प्रश्न होता है, क्या यह मशीन चलेगी? क्या वह काम करेगी? क्या वह परीक्षण में सफल होगा? अतः परीक्षण करने वाला उसे परखता है। जब मशीन वह सब कुछ सिद्ध कर दे तो जो उत्पादक ने उसके बारे में कहा था, तब वह मशीन विश्वसनीय कहलाएगी और दूसरी कंपनी उसे खरीदेंगी। वह बाजार में उतारा जाएगा और लोग उसे खरीदेंगे। इस प्रकार वह मशीन सेवा योग्य उपयोगी होगी।
इसी प्रकार कच्चा माल विश्लेषक के पास लाया जाता है कि उसे परख कर देखा जाए कि वह सोना है या चांदी। वह उसे आग पर तपा कर उसमें अम्ल डालता है कि उसकी सत्यता को परखे। इसी प्रकार परमेश्वर भी विश्वास की सत्यता या प्रामाणिकता को परख कर देखता है। किसी ने कहा है, दुख का अम्ल विश्वास के सिक्के को परखता है। इसमें बहुत सत्य निहित है। परमेश्वर किसी उद्देश्य के निमित्त हमारे विश्वास को परखता है। यह जानकर कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है। वह हमें इसलिए परखता है कि हमारे जीवन में धीरज उत्पन्न हो।
मित्रों, हमने देखा था कि याकूब प्रभु यीशु मसीह का भाई था, जो उसे घर से ही बचपन से जानता था। और पहले तो उस परिवार में से किसी ने भी तब तक प्रभु यीशु मसीह को उद्धारकर्ता के रूप में ग्रहण नहीं किया था, पर समय के साथ उसने यीशु मसीह को जाना और अब उसे वह अपना उद्धारकर्ता मानता है और स्वयं को उसका बंधुआ दास कहता है। दोस्तों, यह है समर्पण जो एक विश्वासी के जीवन को प्रकट करता है। हमने यह भी देखा कि एक विश्वासी के जीवन में उसके काम उसके विश्वास का प्रमाण होते हैं, पर हमें यह भी याद रखना है कि हमारे काम हमें उद्धार नहीं दिलाते, पर हमारे कर्म हमारे उद्धार का प्रमाण प्रस्तुत करते हैं। दोस्तों, हमने यह भी सीखा कि हमारे जीवन में, या बेहतर रूप से कहें तो हमारे विश्वासी जीवन में परीक्षाएँ आनंद का कारण होना चाहिए। किसी भी विश्वासी को यह प्रतिज्ञा नहीं दी गई है कि उसे परीक्षाओं का सामना नहीं करना पड़ेगा, पर हमें उन परीक्षाओं को आनंद की बात समझना है, क्योंकि परमेश्वर और संसार के सामने हम इसके द्वारा अपने विश्वास और जीवन को प्रमाणित करते हैं। दोस्तों, हमारे जीवन में परीक्षा विश्वास का व्यवहारिक प्रगटीकरण है। यद्यपि परमेश्वर हमारी परीक्षा नहीं करता है, पर उसकी अनुमति के बिना हम पर परीक्षाएँ नहीं आ सकती। जैसे कि अय्यूब के जीवन में हम देख पाते हैं, वह एक धर्मी मनुष्य था, पर उसकी परीक्षा में परमेश्वर की योजना निहित थी। पर हम कैसे इन परीक्षाओं का सामना कर सकते हैं? केवल धैर्य के साथ, परमेश्वर के वचन में बने रहते हुए। आप भी अपनी परीक्षाओं में सदा धैर्य बनाए रखें, क्योंकि हम इन अवसरों पर ही अपना संतुलन खो बैठते हैं और परीक्षा में पड़ जाते हैं। परीक्षा आना बुराई नहीं है, पर परीक्षा में गिर जाना बुरा है। तो मित्रों, आप भी अपने जीवन में इन बातों को थाम लीजिए और दृढ़ता से परीक्षाओं का सामना करते हुए अपने विश्वास का प्रमाण परमेश्वर और संसार को प्रकट करें। आइए मित्रों, हम प्रार्थना करें।
हमारे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु इस सुंदर अध्ययन के लिए, जिसके द्वारा हमने जाना कि हमें किस प्रकार से इस संसार में अपने विश्वास को, अपने आचरण और अपने कार्य के द्वारा प्रकट करना है। पिता, कई बार हमारे लिए ये कठिन हो जाता है, परंतु हम आप पर निर्भर करते हैं। प्रभु, हम अपने सभी दर्शकों के लिए विशेष विनती करते हैं जो इस समय किसी न किसी प्रकार की परीक्षा से गुजर रहे हैं। उनके जीवन में जो कठिन और समस्या का समय है, जो उन्हें विश्वास से हटाने के लिए प्रयत्नशील है, हमारी प्रार्थना है प्रभु कि उनको आप आत्मिक बल प्रदान करें, अच्छी ऐसी शक्ति दें प्रभु, मनोबल प्रदान करें कि वे इस समय पवित्र आत्मा की सामर्थ्य में अपने इस परीक्षा के समय में दृढ़ पाए जाएं। धन्यवाद देते हैं पिता कि आप हमारी सहायता निरंतर करते हैं कि हम परीक्षाओं में स्थिर रहें। सारी बातों में पिता सिर्फ आपको महिमा देते हुए विनती प्रभु यीशु क्रिस्त के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, आज के अध्ययन में आपने जो कुछ सीखा, यदि आप हमारे साथ उसे बांटना चाहते हैं तो कृपया हमें फ़ोन करें। मेरा निवेदन है आपसे कि आप हमसे फ़ोन के द्वारा चर्चा करें, बातें करें, ताकि हमें पता चले कि आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ये हमारे लिए बहुत मायने रखता है। अगले प्रसारण में इस अध्ययन को आगे बढ़ाएंगे और इन बातों को बहुत गहराई के साथ अपने जीवन में आचरण में लाने के लिए हम प्रयत्न करेंगे। तब तक परमेश्वर के अनुग्रह में बने रहें और उसकी महिमा करते रहें। प्रभु आपको आशीष दे।
आइए अब हम प्रश्न को देखें। पिछले प्रश्न का उत्तर है डी, होशे। उत्तरी राज्य इसराइल का अंतिम राजा होशे था, जिसे परमेश्वर ने अपने क्रोध के कारण हटाया था। आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न है, नए नियम की पत्रियों में सबसे पहले लिखी गई पत्री कौन सी है, जिसे उसकी व्यवहारिक शैली के आधार पर नीति वचन के समतुल्य माना जाता है? ए रोमियो की पत्री, बी याकूब की पत्री, सी पहला कुरिन्थियों की पत्री, डी इब्रानियों की पत्री। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।